नमस्कार दोस्तो एक बहुत बड़ी क्रिकेट की खबर नेपाल के निकल क्या रही क्योंकि आज एशियन गेम का नेपाल वर्सेज मंगोलिया का क्रिकेट मैच था जो कि T20 मैच था और इसमें नेपाल ने 3-4 वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिये और ने रिकॉर्ड अपने नाम कर दिये इसे सुनकर आप भी चौग चाओगे और आप भी कहोगे ओ माई गॉड दोस्तो इस मुकाबने में नेपाल ने पहले बैटिंग करते हुए 20 वर्ल में 314 रन का एक बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया दूसरा रिकॉर्ड रा नेपाल के बल्लेबास कुशल मल्ला की तरफ से जिन्नों ना बाद हुआ ने 37 रन तो बनाए ही बनाए लेकिन फास्टेस T20 संचरी का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया दूसरा आपको बता दी कुशल मल्ला ने मात 34 बॉल में सेंचुरी बना दी और पिछला रिकॉर्ड रोहिष शर्मा और डैविड मिलर का था चुकि 35 बॉल में 100 कंप्रीट करने का था कुशल मल्ला ने भारती बल्लेबाज रोहिष शर्मा का रिकॉर्ड तोड़ा साथिसा डैविड मिलर का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया तो ये रिकॉर्ड अब हो चुका है नेपाली बल्लेबाज कुशल मल्ला के नाम और एक history create की कुशल मल्ला ने उनकी बल्लेबादी एकदम धुमाध धार रही जो आप देखते तो विसफोटक बल्लेबादी थी साथ दीपेंदर सिंग एरी ने भी एक record बनाया और उन्होंने युवरास सिंग का record तोड़ दिया जी युवरास सिंग वही बल्लेबाद जिनके नाम fastest 50 का T20 में record था लेकिन अब नहीं क्योंकि वो अब नेपाल के धिपेंदर सिंग एरी के नाम हो चुका है क्योंकि उन्होंने महज 9 बॉलों में 50 कंप्लीट कर दी जो कि एक world record कायम हो गया पिछला record जो युवरास सिंग के नाम था वो 12 गेंदों में था इंगलेंड के खिलाब और नेपाल ने मंगोलिया को 41 रन पे ओल आउट कर दिया 13.1 और इस मैच को 273 रनों से चीटा जो कि बहुत बड़े रनों की मार्जिन की चीट थी नेपाल के प्लेयर्स ने जो madness दिखाई है वो कही न कहीं हिस्ट्री क्रियेट कर दी है और यह कहीं न कहीं नेपाल के क्रिकेट का एक historical डे आज बन चुका है और इन सभी रिकॉर्ट में आपका कौन सा पर्सनल फेवरेट रिकॉर्डर कमें बॉक्स में कौन के जरूर बताएगा साच साथ इतनी धुएदार पर्फॉर्मेंस के लिए नेपाल के क्रिकेट प्लेट से लिए एक कॉमेंट दो बनता है तो प्लीज कॉमेंट जरूर लिखेगा विल लाव यू नेपाली क्रिक्टर्स